सो भाई लोग, हम आ चुके हैं एक और नए फ्रेश वीडियो के साथ आप लोगों के सामने और आज के इस वाली वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं happy independence day photo editing, जो कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं। दोस्तों इसमें मैंने दो कलर ग्रेडिंग आपको बताया है, जो कि एक नीला कलर है और ये जो कलर है ना, ये टील कलर है, जो कि काफ़ी अच्छा देखने देखने में लग रहा है, ठीक है। लेकिन आपको जो अच्छा लगे वहीं आप लोग एडिटिंग कर लीजिएगा। पूरा स्टेप बताऊंगा आज के इस वाली वीडियो में और जितना भी बैकग्राउंड पीएनजी यूज़ किया हूँ सारे का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, तो जा करके आप लोग डाउनलोड कीजिएगा, आप लोग भी एडिटिंग इस तरीका कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये वाला जो बैकग्राउंड है ना, इसको आ, इसको आप लोग ओपन करना पिक्सार्ट मोबाइल के अंदर। सो, यहाँ पे मैंने अपने बैकग्राउंड को ओपन कर लिया है पिक्सार्ट के अंदर। अब आपको क्या करना है, पिक्सार्ट के अंदर ओपन करने के बाद आपको सिंपली से यहाँ पे जाना है ड्रॉ टूल में, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो आपका इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो सिंपली से आपको क्या करना है, यहाँ पे लेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए ये एक एम्प्टी लेयर है, ठीक है। अगर एम्प्टी लेयर नहीं हो तो यहाँ पे आप एड वाले आइकन पे क्लिक करके एम्प्टी लेयर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर लेयर लेना है, उसके बाद आपको सिंपली से यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ऐड फोटो पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ पीएनजीज वगैरह ऐड करना है। तो सिंपली से हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो हम फ्लैग वाला पीएनजी ऐड कर लेंगे, ठीक है। ये जो झंडा का पीएनजी है इसको हमें ऐड करना है और यहाँ पे कॉर्नर पे मतलब पकड़ के इस तरीके से जूम करेंगे, थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इस तरीके से साइड में इसको हम लगाएंगे, ठीक है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा और बड़ा करेंगे और इस तरीके से हम यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो आपको भी अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद गाइज आपको फिर से जाना है यहाँ पे लेयर पे। लेयर पे जाने के बाद यहाँ पे ऐड वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद सिंपली से यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस वाले को हम ऐड कर लेंगे जो पीएनजी है, ठीक है। और यहाँ पे ऐड करने के बाद हम यहाँ पे जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं इस पर हम क्लिक करेंगे और इधर आपको देखने को मिल जाएगा एक ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको फ्लिप कर देंगे। फ्लिप करने के बाद गाइज इस तरीके से हम जाएंगे और यहाँ पे इसको एडजस्ट कर लेंगे अच्छा तरीके से, इस तरीके से एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से हम राइट कर लेंगे। राइट करने के बाद देखिए यहाँ पे मैंने इसको एडजस्ट कर लिया। फिर से हमें एक और पीएनजी ऐड करना है जो कि सेम पीएनजी यही होगा। तो आपको फिर से जाना है यहाँ पे ऐड वाले आइकन पे और फिर से ऐड फोटो पे क्लिक करना है और फिर से वही पीएनजी हम ऐड करेंगे। सेम प्रोसेस करते हुए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन आएगा, इस पर टैप करके यहाँ से फ्लिप करेंगे और इस तरीका से हम अपने दोनों फिंगर से खूब बढ़िया से यहाँ से हम एडजस्टमेंट इस तरीका से हम कर लेंगे, ठीक है। तो आपको सेम टू सेम यही स्टेप फॉलो आपको कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपको राइट करना है। देखिए यहाँ पे ये भी मैंने ऐड कर लिया। अब हमें और भी पीएनजी, एक आध और पीएनजी है जिसको हम ऐड करने वाले हैं। तो सिंपली से फिर से हम वही प्रोसेस करेंगे, लेयर पे जाएंगे और यहाँ से लेयर पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे एम्प्टी लेयर मिल गया और फिर से यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करना है। ऐड फोटो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक और पीएनजी ऐड करने वाले हैं जो कि स्टोन का होगा और इस तरीके से हम थोड़ा सा जूम करेंगे। देखिए इसको हम जूम करेंगे इस तरीके से अगर आपको इस तरीके से मतलब देखने में अच्छा नहीं लग रहा है तो सिंपली से हम इसके होल्ड करेंगे और इस तरीके से सा जो जितना लेयर है ना सबके नीचे हम इसको रखेंगे, मतलब अपने बैकग्राउंड को छोड़कर अपने फ्लैग के नीचे, ठीक है, इस तरीके से। अब हम इसको यहाँ पे रखेंगे, देखिए कितना बढ़िया से यहाँ पे एडजस्ट हो रहा है। तो इसको हम उसी हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा इसको रोटेट करके इस तरीके से और जूम करके, ठीक है। तो ऐसे आपको सेम टू सेम यही स्टेप फॉलो करना है और यहाँ से इसको अप्लाई आपको कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अब हम क्या करेंगे, अपने मॉडल को ऐड करने वाले हैं। तो मॉडल को ऐड करने के लिए आपको सिंपली से फिर से वही करना है, जाना है यहाँ पे ऐड वाले आइकन पे क्लिक करना है, आपको लेयर मिल गया। उसके बाद यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम एन एस बी पिक्चर यानी कि नीरज भाई को हम ऐड करेंगे। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम जूम करेंगे और जूम करने के बाद इसको यहाँ पे हम एडजस्ट बढ़िया से कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको सेम टू सेम इस तरीके से एडजस्टमेंट कर लेनी है और थोड़ा सा इसको हम छोटा करेंगे, इस तरीके से एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। एडजस्ट करने के बाद गाइज अब बात है कि यहाँ पे हम नीचे शैडो कैसे क्रिएट करेंगे, क्योंकि शैडो बहुत इंपॉर्टेंस रोल प्ले करता है, आपको पता ही होगा। तो यहाँ पे हम शैडो कैसे क्रिएट करेंगे ये चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी देखिए इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और इस तरीके से बड़ा करने के बाद इसको हम और थोड़ा सा बड़ा करेंगे इस तरीके से, ओके। उसके बाद हम यहाँ पे शैडो क्रिएट करने वाले हैं। तो शैडो के लिए हमें फिर से एक और लेयर लेना है। लेयर लेने के बाद आपको जाना है यहाँ पे ऐड फोटो पे और यहाँ पे ये वाला शैडो है जिसको हम ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऐड कर लेना है। और इस शैडो को भी हम इस तरीके से होल्ड करके अपने नीरज भाई के नीचे रखेंगे, ठीक है, इस तरीके से। और छोटा कर लेंगे, अपने पैर के पास इस तरीके से रखेंगे। और इसको क्या करेंगे, वहाँ पे मैंने सेट कर दिया। सेट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसका ओपेसिटी को हम थोड़ा सा यहाँ से कम कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद फिर से हम जाएंगे यहाँ पे थ्री डॉट पे और यहाँ पे एक थ्री डॉट पे जाएंगे और नीचे साइड में एक कॉपी का ऑप्शन आएगा, इसका कॉपी लेयर करेंगे और फिर से यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करके यहाँ से ट्रांसफॉर्म करते हुए इसको लेकर जाएंगे और इस वाले पैर के नीचे हमें इसको रख लेना है, देखिए, ठीक है। तो आपको सेम टू सेम ऐसे ही आपको करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए ये वाला शैडो आप क्रिएट कर लिए। अब आपके यहाँ से राइट कर देना है। राइट करने के बाद आपने इतना सारा काम कर लिया, देखिए इतना तो आपने कर लिया। अब आपको क्या करना है, एक और फ्लैग ऐड करना है जो कि यहाँ पे लगाए थे हम, तो उसको भी हम ऐड करने वाले हैं। तो सेम सेम टू सेम वैसे ही हम करेंगे। यहाँ पे जाएंगे और यहाँ से एक लेयर लेंगे और नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐड फोटो, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम ये वाला फ्लैग ऐड करने वाले हैं। इसको थोड़ा सा हम इस तरीके से छोटा करेंगे और यहाँ पे रखेंगे और इसको इस तरीके से होल्ड करके डबल टैप करके होल्ड करेंगे और नीचे इस तरीके से लेकर आएंगे सबसे नीचे, ठीक है, यहाँ पे बैकग्राउंड को छोड़कर, और इस तरीके से यहाँ पे इसको हम एडजस्टमेंट कर लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा और छोटा करके इस तरीके से, ठीक है। तो इतना मैंने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक जो रेन का था ना उसको हम ऐड करने वाले हैं, जो कि रेन इफेक्ट था। तो उसके लिए भी हम सिंपली से हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेयर पे जाएंगे और यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक कर, मतलब एक और यहाँ पे एम्प्टी लेयर लेंगे और यहाँ पे ऐड फोटो पे क्लिक करना है और आपको ये वाला लेयर ऐड कर लेना है। देखिए इसका LINK आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इस तरीके से जूम करना है ओवरऑल अपने फ़ोटो में और जूम करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे आपको ब्लेंड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ब्लेंडिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन का, ठीक है, स्क्रीन पे आपको टैप कर देना है। जैसे आप स्क्रीन पे कीजिएगा ना टैप, तो यहाँ पे देखिए ओवरऑल आपके फोटो में ना काफ़ी अच्छा यहाँ पे रेन वाला इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट हो गया है। सो यहाँ पे देखिए मेरे फोटो में काफ़ी अच्छे यहाँ पे रेन वाला इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट हो गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया देखने में लग रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपने फोटो को यहाँ से कर लेंगे सेव। सेव करने के लिए आपको सिंपली से यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे अपने फोटो को गैलरी के अंदर सेव कर लेना है। और जैसे ही आपका फोटो सेव होगा ना, तो आपको क्या करना है, इस फोटो को ओपन करना है लाइटरूम के अंदर। तो चलिए हम चलते हैं लाइटरूम के अंदर और वहाँ पर थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग है उसको भी हम कर ले रहे हैं। यहाँ पे लाइटरूम पे जाएंगे और जैसे हम लाइटरूम पे क्लिक करेंगे तो मेरा लाइटरूम एप्लीकेशन खुलेगा। उसके बाद हमें उसी फ़ोटो को ऐड करना है जिस फोटो को मैंने अभी अभी रिटच किया था, ठीक है। अगर आप लोग मतलब यहाँ पे ऐसे ही रखना चाहते हैं इसी कलर का तो आप लोग रख सकते हैं। अगर इसमें और भी कलर ग्रेडिंग वगैरह देना चाहते हैं तो मैं आपको एक प्रीसेट्स दूंगा, जिस प्रीसेट्स के हेल्प से आप एक क्लिक में अपने फ़ोटो में काफ़ी अच्छा कलर ग्रेडिंग दे सकते हैं। और ये जो प्रीसेट्स है राजन भाई का है, जिनका एक चैनल है राजन, राजन एडिट्स, ठीक है, उन्हीं का प्रीसेट्स है। तो यहाँ पे उनका मैं प्रीसेट्स यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सिंपली से थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखने को मिलेगा कॉपी सेटिंग का। देखिए अभी आप यहाँ पे काम नहीं कर रहा है क्योंकि फ़ोटो जो होगा ना अभी देखिए प्रोसेसिंग कर रहा है। अब यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा कॉपी सेटिंग, तो इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको ज्योमेट्री पे टैप करना है, हिलिंग हिल पे टैप करना है, क्रॉप और मास्क मास्किंग पे टैप नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ से राइट करना है। राइट करने के बाद इस तरीके से बैक आइएगा और अपने फ़ोटो को इस तरीके से ओपन कर लीजिएगा जैसे आपको जैसे आप करते हैं, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस एक क्लिक में आपका फोटो एडिट हो जाएगा। थ्री डॉट पे जाना है और यहाँ पे जो पेस्ट सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, इस पे आपको टैप कर देना है। जैसे आप टैप कीजिएगा तो ये थोड़ा सा प्रोसेस करेगा और आपके ओवरऑल आपके फोटो में काफ़ी अच्छा यहाँ पे कूल सा कलर ग्रेडिंग आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा टील एंड ऑरेंज कलर में आपका फोटो दिख जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद आप अपने फोटो को सिंपली से यहाँ से सेव कर सकते हैं। तो सेव करने के लिए आपको पता ही है, ऊपर शेयर वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेव टू डिवाइस का, उस पर आपको टैप कर देना है तो आपका फोटो जो आपके गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, क्योंकि हम आप लोग के लिए ऐसे ही एडिटिंग वीडियो लाते रहते हैं। और आपको कैसा वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए, हम आप लोग के लिए वैसे ही वीडियो हमेशा लाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।